Hello everyone, this is Sakshi Bishnoi, welcome to Magnet Brains. एक ऐसा चैनल जहां पर आपको मिलता है किंडरगार्टन से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे सब्जेक्ट के वीडियो लेक्चर्स बिल्कुल free of cost and quality content के साथ में। वीडियो लेक्चर्स के साथ साथ में Magnet Brains आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा है बुक्स एंड ई बुक्स जो कि बहुत ही हाई क्वालिटी कंटेंट से एनरिच्ड है। अगर आप इन बुक्स एंड ई बुक्स को एक्सेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगी, उस पर आपको क्लिक करना है और एक फॉर्म फिल करके सबमिट कर देना है। उसके बाद में हमारी जो टीम है वो बहुत ही जल्द आप लोगों से कनेक्ट करेगी। ऑल्सो स्टूडेंट्स, जो नोट्स हैं Magnet Brains के वो भी अवेलेबल हैं। अगर आप इन नोट्स को एक्सेस करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी। इसी अच्छी बात के साथ में स्टार्ट करते हैं अपने इस लेक्चर को, जिसमें हम लोग देखेंगे अपनी class 11th Economics में जो हमारी बुक है Statistics फॉर Economics, इसका जो चैप्टर है Measures Of Correlation, इसका 30 minutes रॉकेट रिवीजन। मतलब कि ये जो पूरा चैप्टर है ये हम लोग रिवाइज करेंगे within 30 minutes. So I guess कि आप सभी लोग रेडी हैं कि बहुत ही जो है कम टाइम में हम लोग जो है इस पूरे चैप्टर को रिवाइज करने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। कोरिलेशन, बेसिकली कोरिलेशन को हम लोग पढ़ते क्यों हैं? देखो अभी तक हम लोगों ने जो है मेजर्स ऑफ डिस्पर्शन पढ़ लिया, मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी पढ़ लिया। उसके पहले जो है बाकी सारी चीजें जो होती है हमारी presentation of data, collection of data, organisation of data, ये सारी चीजें देखी थी। अब अगर हम लोग बात करें मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी और जो मेजर्स ऑफ डिस्पर्शन है, तो ये बेस्ड होते हैं यूनिवेरिएंट डिस्ट्रीब्यूशन पर। मतलब कि जब आपके जो पूरी आपके पास में जो भी एक फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन गिवन है या आपके पास में कोई भी डेटा गिवन है, उसमें सिर्फ अगर एक वेरिएबल होता है तो हम लोग जो है मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी या फिर जो है मेजर्स ऑफ डिस्पर्शन को यूज करते हैं। लेकिन ऐसे केसेस में क्या होगा जब आपके पास में एक से ज्यादा वेरिएबल्स जो है अवेलेबल हो, तो इसी के लिए जो है हम लोग पढ़ते हैं कोरिलेशन को, जिसमें कि हम लोग देखते हैं एटलीस्ट हमारे पास में दो वेरिएबल्स हो। ठीक है, कोरिलेशन का मतलब क्या होता है? किसी भी चीज के बीच में कोरिलेशन बताना कि वो आपस में कैसे रिलेटेड है। ठीक है, तो उसके लिए एटलीस्ट हमारे पास में दो वेरिएबल्स होना जरूरी है, दो से ज्यादा भी हो सकते हैं, दो से ज्यादा वेरिएबल्स को भी स्टडी करता है कोरिलेशन। ऑल राइट, तो बेसिकली हम ये बोल सकते हैं कि कोरिलेशन जो है वो बाय वेरिएंट फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशंस में यूजफुल होता है और वो जो है वेरियस वेरिएबल्स के बीच में जो आ, आपका कोरिलेशन होता है उसे बताता है, उसे एनालाइज करता है। ठीक है, तो अब बस एक बार जो है इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं ताकि जो है चीजें आप लोगों के माइंड में बहुत अच्छे से फिक्स हो जाए। So correlation studies and measures the direction and intensity of relationship between two variables in which change uh, in the in which change in the value of one variable is associated with the change in the value of the other variable. ठीक है, ये जो है ये डायरेक्शन और इंटेंसिटी दोनों जो है मेजर करता है कि दो जो वेरिएबल्स है वो आपके कितने ज्यादा कोरिलेटेड है, किस डायरेक्शन में कोरिलेटेड है, क्या दोनों में पॉजिटिव रिलेशन है, क्या दोनों में नेगेटिव रिलेशन है, इस चीज को जो है ये हमें कोरिलेशन बताता है। ठीक है, देन एक और इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आता है कोरिलेशन एंड कॉजेशन। Now students, जो कोरिलेशन है वो हमें cause and effect relationship show नहीं करता है। जैसे कि मान लो हमने बोला है कि प्राइस और डिमांड जो है वो नेगेटिवली कोरिलेटेड है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर प्राइस बढ़ता है डिमांड कम होती है, प्राइस कम होता है डिमांड ज्यादा होती है, ठीक है। अब इसमें तो जो है हमें पता है कि हमने जो लॉ ऑफ डिमांड पढ़ा है उस हिसाब से हमने बोल दिया कि हमने प्राइस के हिसाब से क्या बता दिया, यहाँ पर रिलेशनशिप बता दिया। लेकिन जब हम कोरिलेशन की बात करते हैं तो ये चीज एग्जैक्टली ऐसी नहीं होती है। कोरिलेशन आपको ये नहीं बताएगा कि प्राइस की वजह से डिमांड चेंज हुई या डिमांड की वजह से प्राइस चेंज हुआ है, ठीक है। वो सिर्फ आपको ये बताएगा कि प्राइस और डिमांड में कैसा रिलेशनशिप है। तो in short we can say कि कोरिलेशन जो है वो आपको कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप जो है वो शो नहीं करता है। तो कोरिलेशन एंड कॉजेशन जो है वो थोड़े थोड़े स्लाइटली डिफरेंट चीजें होती है, ठीक है। कॉजेशन में हमें बेसिकली पता होता है कि क्या, कौन सा पर्टिकुलर वेरिएबल कॉज और कौन सा पर्टिकुलर वेरिएबल इफेक्ट है, ठीक है। So correlation only points out the changes that occur in a given variable when some other variable changes. However, it does not reveal anything about the cause and effect relationship, ठीक है। So if two variables are correlated, it does not mean that change in one is the cause of the change in other. All right. I guess इतनी चीजें आप लोगों को क्लियर है। उसके बाद में आते हैं टाइप्स ऑफ कोरिलेशन पर। तो there can be a positive correlation, there can be a negative correlation. जब भी पॉजिटिव कोरिलेशन होगा इसका मतलब कि जो भी आपके पास में दो वेरिएबल्स है वो एक ही डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। अगर एक इंक्रीज हो रहा है तो दूसरा भी इंक्रीज ही होगा, और अगर एक डिक्रीज हो रहा है तो दूसरा भी डिक्रीज ही होता है, ठीक है। This is the positive correlation, ठीक है, कि अगर बढ़ेंगे तो दोनों बढ़ेंगे, कम होंगे तो दोनों कम होंगे। पॉजिटिव कोरिलेशन का जो हमारा डायग्राम बनता है वो ऐसा बनेगा, एक अपवर्ड स्लोपिंग कर्व मिलेगा। जैसे कि हम लोगों ने माइक्रो इकोनॉमिक्स में सप्लाई एंड प्राइस देखा है, प्राइस एंड सप्लाई में एक पॉजिटिव कोरिलेशन होता है। If price increases supply increases, if price decreases supply decreases. और अकॉर्डिंगली हमने जो है उसमें क्या देखा था, एक अपवर्ड स्लोपिंग ग्राफ देखा था। वही चीज आप लोग पॉजिटिव कोरिलेशन में देखोगे, ठीक है। वही जब हम बात करते हैं नेगेटिव कोरिलेशन की, तो नेगेटिव कोरिलेशन क्या है कि अगर एक इंक्रीज हो रहा है तो दूसरा डिक्रीज होगा, ठीक है। ये डिक्रीज हो रहा है तो ये इंक्रीज हो रहा है, मतलब कि एक इनवर्स रिलेशनशिप देखने को मिलता है। इसका जो ग्राफ है वो आपको एक डाउनवर्ड स्लोपिंग ग्राफ मिलेगा। एग्जाम्पल के लिए हम लोग ले सकते हैं प्राइस एंड डिमांड, ठीक है। ऐसे जो है थोड़ा बहुत हमें इंटरलिंक करते हुए चलना है, बिकॉज अब हम कर रहे हैं रिवीजन, तो रिवीजन का मतलब कि हमने जो है सारी चीजें अच्छे से पढ़ ली है। तो अब जो है आप इधर का कंसेप्ट उधर लगाकर एक correlation, not correlation we can say, but एक जो है इंटरप्रिटेशन बेसिकली आप लोग लगा सकते हो कि हाँ ये एग्जाम्पल आप लोग ले सकते हो, ठीक है। Then comes to methods of computing correlation. तो बेसिकली तीन मेथड्स हम लोगों ने पढ़े हैं, एक आता है आपका scatter diagram, then comes the Karl Pearson's coefficient of correlation और कोवेरियंस, और फिर आता है आपके पास में स्पीयरमैन्स रैंक कोरिलेशन, ठीक है। वन बाय वन हम तीनों को एक बार देख लेते हैं कि इनमें क्या-क्या चीजें पड़ी है। स्कैटर डायग्राम में बेसिकली हमने क्या पढ़ा है, जो हम लोग ग्राफ के थ्रू देखते हैं कि कोरिलेशन कैसा है किसी भी दो वेरिएबल्स के बीच में, वो हम लोगों ने स्कैटर डायग्राम में देखा था। तो अगर पॉजिटिव कोरिलेशन हम लोग बता रहे हैं तो स्कैटर डायग्राम में आप लोग कुछ ऐसा देखोगे जिसमें कि जो आपके ये डॉट्स हैं ये आपको अपवर्ड स्लोपिंग दिखेंगे, ठीक है। ये जो वेरियस हमारे, जो पॉइंट्स होते हैं वो हमें अपवर्ड स्लोपिंग दिखेंगे। जरूरी नहीं है कि वो इस स्ट्रेट लाइन में हो, वो आपके ऐसे ऐसे भी हो सकते हैं, ठीक है, बट दे आर व्हाट, वो पॉजिटिव जा रहे हैं, ठीक है। और जब हम नेगेटिव कोरिलेशन की बात करेंगे तो आपके पास में ऐसे कुछ नेगेटिव आने चाहिए डॉट्स। ऑल राइट, बहुत ज्यादा स्कैटर्ड नहीं रहेंगे। अगर बहुत ज्यादा स्कैटर्ड हुए, जैसे कि इस वे में अगर आपके पास में कोई पर्टिकुलर स्कैटर डायग्राम दिया है तो ये तो आपका एक नो कोरिलेशन वाला कंसेप्ट आ जाएगा, ठीक है। तो बहुत ज्यादा स्कैटर्ड नहीं रहेंगे आपके पॉजिटिव नेगेटिव में, लेकिन रह सकते हैं, जरूरी नहीं है कि एग्जैक्टली ऐसा ही जो आपको स्ट्रेट लाइन में ही सब कुछ देखने को मिले। ऑल राइट, देन उसके बाद में नो कोरिलेशन जो है वो कैसे ग्राफ्स में हमें शो होता है, कुछ ऐसे ग्राफ्स में। इसमें आप ना तो एक पॉजिटिव बना सकते हो ना ही एक नेगेटिव बना सकते हो, ठीक है। So this is the no correlation, ये भी एक नो कोरिलेशन शो कर रहा है दो वेरिएबल्स के बीच में कि जो दो वेरिएबल्स है वो आपके किसी भी वे में जो है आपस में रिलेटेड नहीं है। Then comes to perfect positive correlation. Perfect positive correlation का मतलब कि जब आपके सारे पॉइंट्स इस एक पर्टिकुलर लाइन पर अगर आ रहे हैं, ठीक है, that means these two particular जो आपके वेरिएबल्स है वो एकदम कोरिलेटेड हैं, ठीक है, इनके बीच में जो कोरिलेशन है वो हाई है। ऑलराइट, तो ये जब आपके पॉइंट्स लाइन के एकदम ऊपर आते हैं तो हाई कोरिलेशन हम लोग देखते हैं। जब पॉइंट्स जितने ज्यादा स्कैटर्ड है उतना कम कोरिलेशन हमें दो वेरिएबल्स में देखने को मिलता है। परफेक्ट नेगेटिव कोरिलेशन क्या हो जाएगा, इस वे वाला जो है ये हमारा परफेक्ट नेगेटिव कोरिलेशन हो जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ स्कैटर डायग्राम से जो है हम लोग कोरिलेशन को फाइंड आउट करते हैं या फाइंड आउट कर सकते हैं। ऑल राइट, बहुत ही सिंपल मेथड होता है स्कैटर डायग्राम, एकदम सिंपल, बहुत ही जो है अंडरस्टैंडिंग में भी हमारे लिए इजी है, इसको फ्रेम करना भी हमारे लिए इजी है। लेकिन इसके डिसएडवांटेजेस कहाँ देखने को मिलते हैं कि ये आपको जो है कोई पर्टिकुलर नंबर्स में शो नहीं कर रहा है कि कितना कोरिलेशन है। ऑल राइट, ये मैथमेटिकल फॉर्मूला नहीं दे रहा है, ये एक्सपर्ट्स के लिए जो है यूजफुल नहीं रहता है। इसलिए स्कैटर डायग्राम से हम लोग आते हैं अपने नेक्स्ट वाला जो टाइप है ऑफ कंप्यूटिंग कोरिलेशन उस पर, that is the Karl Pearson's coefficient of correlation, ठीक है।
जब दो वेरिएबल्स का आपके पास में क्वांटिटीज गिवन होती है तब हमारे पास में जो है Karl Pearson's coefficient of correlation use किया जाता है। क्वालिटेटिव मेथड्स में या क्वालिटेटिव वेरिएबल्स में जो है ये यूज नहीं हो पाता, जहां पर अगर नंबर्स नहीं दिए हैं तो, ठीक है। जहां पर नंबर्स दिए हैं वहीं पर हम जो है scatter sorry Karl Pearson's coefficient of correlation को यूज कर पाते हैं। नाउ कोएफिशिएंट कोरिलेशन को फाइंड आउट कैसे किया जाता है, इसका एक बार फॉर्मूला देख लेते हैं। यहाँ पर मैं आप लोगों को क्वेश्चन सॉल्व नहीं करवाऊंगी बिकॉज वी आर रिवाइजिंग और यहाँ पर हम क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाएंगे, ठीक है। इफ अगर आप लोगों ने क्वेश्चन उसके सॉल्व नहीं किए, न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं किए, तो वो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी सॉल्व करवाया बहुत सारे नंबर ऑफ न्यूमेरिकल्स, आप लोग जाकर वीडियोस देख सकते हैं और अपनी प्रैक्टिस जो है वो कर सकते हैं अच्छे से, ठीक है। जो आपका Karl Pearson's coefficient of correlation है स्टूडेंट्स, उसे हम डिनोट करते हैं स्मॉल आर से। आर एक जो है रियल नंबर है, दैट मींस जो है not real number sorry pure number है। और इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि आर की कोई भी यूनिट नहीं होती है, ठीक है। मेजरमेंट मेजर ऑफ यूनिट जो है वो नहीं होगी आर की, ठीक है। अब इसका फॉर्मूला है covariance of X Y divided by आपका standard deviation of X multiplied by standard deviation of Y, ठीक है। Now what is covariance of X Y, तो उसे हम लोग कुछ इस वे से फाइंड आउट करते हैं, that is summation of X Y divided by N. मतलब कि इन शॉर्ट अगर मैं इस फॉर्मूले को इस वे में भी लिख दूं तो भी ये फॉर्मूला हमारा गलत नहीं होगा। कुछ बुक्स में आपको जो है फॉर्मूला इस वे में भी लिखा होता है, इसलिए मैंने ये दोनों यहाँ पर लिखकर बता दिए हैं। अगर हम लोग ऐसे भी लिख रहे हैं फॉर्मूले को तो ये भी सही है, ऐसा लिख रहे हैं तो ये भी सही है, ठीक है। सो, यहाँ पर जो है आपका स्टैंडर्ड डिविएशन आता है। स्टैंडर्ड डिविएशन को कैसे फाइंड आउट किया जाता है ये हम लोगों ने मेजर्स ऑफ डिस्पर्शन में पढ़ा है। ऑल राइट, सो uh, जो समीशन ऑफ एक्स है वो है आपका summation of x minus x bar, that is जो है आपका मीन से जो है डिविएशंस निकालने हैं हमें। और अगर हम y की बात करें तो that would be y minus y bar, ठीक है। यहाँ पर ये जो स्मॉल एक्स वाई है वो हमें क्या शो कर रहा है, डिविएशंस शो कर रहा है। All right, now this is the standard deviation of x and standard deviation of y. All right, फिर इसमें वेरियस मेथड्स होते हैं like direct method, shortcut method. तो इसमें जो है हर एक पर्टिकुलर जो मेथड्स हैं उनके फॉर्मूले अगर हम लोग देखें तो डायरेक्ट मेथड का आपका ये फॉर्मूला आएगा। डायरेक्ट मेथड मतलब कि आप डायरेक्टली जो है क्या फाइंड आउट कर रहे हो, डायरेक्टली आपके जो आ, आपका जो को रिलेशन है वो फाइंड आउट कर रहे हो, यहाँ पर डिविएशंस वगैरह आप नहीं निकालोगे, ठीक है। सो, आपका जो है सबसे पहले हमने क्या किया, सबसे पहले यहाँ पर आ, जो स्टैंडर्ड डिविएशन वो फाइंड आउट कर लिया, that is standard deviation of x को फाइंड आउट किया, डायरेक्ट मेथड से ही कर लिया। So under root summation x square divided by n, वैसे ही y का फाइंड आउट कर लिया। देन उसके बाद में ये पर्टिकुलर फॉर्मूला हम लोगों ने यूज किया है, that is summation of x y divided by n multiplied by आपका standard deviation of x multiplied by standard deviation of y, ठीक है। This would be the direct method. इसका अल्टरनेटिव फॉर्मूला ये भी हो सकता है, आप इस वे से भी फाइंड आउट उसे कर सकते हो, ठीक है। Then comes to the shortcut method. Shortcut method में हम लोग क्या करते हैं, एक अज्यूम करते हैं एक मीन को, राइट। uh, हमारे पास में एक अज्यूम्ड मीन होता है, फिर उसके बाद में उससे हम डिविएशंस निकालते हैं और फिर उसे यूज करते हैं। तो अकॉर्डिंगली उसमें भी जो है आपको शॉर्टकट मेथड से आप सबसे पहले जो है यहाँ पर अगर हम शॉर्टकट मेथड को देखें तो स्टैंडर्ड डिविएशन की जरूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्टली जो है हम फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। लेकिन फॉर्मूला भी हमारे पास में काफ़ी अच्छा बड़ा सा फॉर्मूला है जिसमें कि हम लोग यूजुअली कंफ्यूज भी हो जाते हैं। तो अगर आप लोग आप लोगों के पास में जो एक डायरेक्टली अगर स्पेसिफिकली क्वेश्चन में नहीं दिया है कि आपको कौन सा मेथड यूज करना है, तो एकदम जो सिंपलेस्ट फॉर्मूला वाला मेथड है ना, जिसमें सबसे कम कैलकुलेशंस लगेगी, हमें वही पर्टिकुलर फॉर्मूले को यूज करना है, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं कि हम बड़ा बड़ा फॉर्मूला लिखेंगे तो हमें मार्क्स ज्यादा मिल जाएंगे। मार्क्स किसके बेसिस पर मिलेंगे, आपका आंसर करेक्ट है या नहीं है उसके बेसिस पर, ठीक है। ऑल दो स्टेप्स पर मार्क्स मिलेंगे, लेकिन फिर वही बात है कि आपने कहीं ना कहीं किसी स्टेप में ही गलती की होगी तभी आपका आंसर गलत आएगा। इसलिए हमें इतने कॉम्प्लिकेटेड में नहीं जाना है अगर स्पेसिफिकली नहीं बोला गया है तो, ठीक है। बट अगर क्वेश्चन की डिमांड है कि आप शॉर्टकट मेथड से या स्टेप डिविएशन मेथड से फाइंड आउट करो, तो फिर आपको जो है स्पेसिफिकली उसी से फाइंड आउट करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब इसका जो फॉर्मूला है वो देखें, r is equals to summation of dx dy minus summation of dx multiplied by summation of dy divided by n, ठीक है। सबसे पहले हम जो इसका न्यूमरेटर है एक बार इसे समझ लेते हैं, फिर इसके डिनोमिनेटर पर आते हैं। What is dx and dy? तो dx dy आप कैसे निकालोगे, डिविएशंस निकाल के। So take the deviations of x series from the assumed mean. यहाँ पर आपके पास में क्या है, एक अज्यूम्ड मीन रहेगा, तो आपको अज्यूम्ड मीन से जो है क्या फाइंड आउट करना है, अज्यूम्ड मीन में से आपको डिविएशंस निकालने रहेंगे, that would be termed as dx, ठीक है। उसे आपने dx जो है नाम दे दिया है और उसका सबका समअप निकाला तो आपके पास में dx आ जाएगा। सेम वे में आपको जो है y सीरीज में एक अज्यूम्ड मीन लेना है एंड then जो है अज्यूम्ड मीन में से डिविएशंस निकालने तो आपके पास में dy आ जाएगा। देन आपको इस dx और dy को क्या कर देना है, मल्टीप्लाई कर देना है और उसका समअप कर देना है। ये तो आपका समीशन ऑफ dx जो हमने फाइंड आउट कर लिया है, समीशन ऑफ dy भी फाइंड आउट कर लिया है। What is n? N है आपके number of observations. All right, अब इसको आप डिवाइड करोगे under root summation dx square minus summation dx the whole square divided by n, ठीक है। What is summation dx square? जो हम लोगों ने वेरियस dx निकाले थे स्टूडेंट्स, उन सबका आपको स्क्वायर करना है, ठीक है। यहाँ पर आप जो dx निकालोगे उन सबका आपको क्या करना है, इनका आपको स्क्वायर करना है तो आपको dx स्क्वायर मिलेगा। फिर वो सारे जो स्क्वायर्स निकाले उनको आपको प्लस करना है तो आपके पास में sum up of dx square निकलेगा। उसके बाद में जो यहाँ पर आपको यूज करना है, ये जो आपने सिंपल dx का समअप निकाला था वो आप यहाँ पे लिखोगे that would be summation of dx the whole square, ठीक है। और इसको आपने किससे डिवाइड किया है, इसको आपने डिवाइड किया है n से, ठीक है। देन यहाँ पर जो है फिर से आपके पास में under root summation of dy square minus summation of dy the whole square divided by n।
इसके अलावा जो है अगर आप इस वे से भी उस फॉर्मूले को लिख रहे हो तो भी चलेगा। दैट मीन्स अगर ये एंड्स जो है अगर आप इन्हें हटा भी दोगे तो भी चलेगा। रीजन बीइंग कि जब आप यहाँ पर पूरा जो है एलसीएम लेकर और अगर डिवीजन करोगे तो सारे एंड्स कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो इस वे से भी आप इस फॉर्मूले को लिख सकते हो। ये हो जाएगा आपका शॉर्टकट मेथड, ठीक है। फिर आ जाते हैं स्टेप डिविएशन मेथड पे। स्टेप डिविएशन मेथड में क्या करते हैं हम लोग, बेसिकली जो डिविएशंस आपने निकाले हैं उसमें से एक कॉमन फैक्टर आप निकालोगे, उस कॉमन फैक्टर से वेरियस डिविएशंस को आप डिवाइड करते हो तो आपके पास में आएगा step deviation, that is d x dash, ठीक है। सेम वे में you will get d y dash, और ये आपका जो है जो सारे डिविएशंस है उसको आप डिवाइड करोगे कॉमन फैक्टर से, ठीक है। फिर उसके बाद में ये पर्टिकुलर फॉर्मूला आपको अप्लाई करना है, फॉर्मूला अप्लाई करोगे, इसे सॉल्व करोगे तो आपके पास में जो कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है वो निकल जाएगा। ऑल राइट, I guess ये तीनों ही मेथड्स जो है ये आप लोगों को क्लियर है। उसके बाद में आते हैं स्पेयरमैन्स रैंक कोरिलेशन पर। अब देखो भाई, जो आपका कोएफिशिएंट कोरिलेशन था उसमें तो क्वांटिटेटिव अगर कोई हमारे पास में वेरिएबल्स है तो वहां पर यूज हो जाएंगे, लेकिन तब क्या करें जब क्वालिटेटिव टर्म्स हैं, या तब क्या करें जब आपके पास में जो है वेरिएबल्स के जो नंबर्स है वो नहीं गिवन है। तो इसके लिए हम लोग यूज करते हैं स्पेयरमैन्स रैंक कोरिलेशन। इसमें बेसिकली हम वेरियस जो वेरिएबल्स होते हैं हमारे पास में या जो वैल्यूज होते हैं उन्हें हम रैंक करते हैं वन टू थ्री फोर, और फिर उसके बाद में जो है हम लोग फाइंड आउट करते हैं जो कोरिलेशन है दो वेरिएबल्स के बीच में उनका, ठीक है। So Spearman's rank correlation coefficient is usually denoted by rho, ठीक है। रो का जो डिनोशन साइन है वो ऐसा होता है small p kind of. It is compounded with the help of the following formula, one minus summation of six summation of d square divided by n cube minus n. What is d students? जैसे कि आपके पास में दो वेरिएबल्स हैं, आपने r1 and r2 लिया है, rank of first variable, rank of second variable, इन दोनों का डिफरेंस निकालोगे, इन दोनों का डिफरेंस निकालोगे तो वो क्या है, वो आपका डी बना है, ठीक है। और फिर जो है इसका आप स्क्वायर करोगे तो आपके पास में डी स्क्वायर मिल जाएगा, ठीक है। So six summation d square divided by n cube minus n, n is basically the number of variables, ठीक है। देन ये आप यहाँ पर देख भी सकते हो, is the sum of the square of differences between ranks and n is the number of pairs. All right. फिर अब यहाँ पर आपके पास में वेरियस केसेस हो सकते हैं कि हो सकता है आपके पास में क्वेश्चन में रैंक्स गिवन है, हो सकता है क्वेश्चन में रैंक्स नहीं गिवन है। अगर आपके पास में क्वेश्चन में रैंक्स गिवन है तो सिंपली आपको ये फॉर्मूला यूज करना है, कोई भी चेंजेस नहीं है। रैंक कोरिलेशन को हम कुछ इस वे से भी डिनोट करते हैं, दैट इज आर के, ठीक है। सो आपको सिंपली ये फॉर्मूला यूज करना है जो अभी अभी हम लोग पढ़कर आए। अब बात आती है कि जब रैंक्स रिपीटेड है, ठीक है, रैंक्स गिवन है और अगर रैंक उसमें रिपीट होती है तो फिर आप क्या करते हो, तो फिर देखो या तो आप इस फॉर्मूले को यूज करो या फिर आपके पास में एक और केस होता है कि मान लो कि थर्ड पोजीशन पर आपके पास में दो वेरिएबल्स या दो वैल्यूज आ रही है, ठीक है, तो वो थर्ड वाली जो पोजीशन है ना या जो थर्ड रैंक है उस पर अगर दो चीजें आ रही है तो उन दोनों की वैल्यूज को आप क्या करोगे, प्लस करोगे, उसको डिवाइड कर दोगे टू से। या फिर आप इस फॉर्मूले को यूज करोगे सिक्स समी जो है आपका पूरा ब्रैकेट आएगा summation of D square plus M. M क्या है, तो एम है आपका number of items rank is repeated, ठीक है। कितनी बार एक रैंक रिपीट हुई है, मान लो थर्ड रैंक जो है वो तीन बार लिखी है तो यहाँ पर हम लिखेंगे थ्री, ये M square that would be three square minus one, ठीक है, और ये जो है आगे का वही सेम रहेगा प्रोसीजर। तो इस वे से जो है आप जब रैंक्स गिवन है और अगर वो रिपीटेड है तो ये करेक्शन फॉर्मूला हम यूज करते हैं to find out the correlation, ठीक है। देन उसके बाद में जब रैंक्स नहीं गिवन है तो हम क्या करेंगे, अगर रैंक्स नहीं गिवन है तो आपको या तो असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। उसके बाद में you will be giving ranks, ठीक है, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स आप अपने हिसाब से जो है रैंक्स दोगे। अब आपको जिस भी बेसिस पर लेना है, अगर आप हाईएस्ट से लोएस्ट जा रहे हो तो वैसे जा सकते हो, लोएस्ट से हाईएस्ट जा रहे हो तो वैसे जा सकते हो। उसके बाद में वही सेम चीज की कैलकुलेट करो जो भी डिफरेंस है उसे, और ये फॉर्मूला यूज कर दो। मतलब कि अगर रैंक्स नहीं गिवन है तो आपने आपकी रैंक्स बना दी, वन टू थ्री फोर लिख दिया है और फिर सेम फॉर्मूला यूज कर दोगे, ठीक है। अब जब रैंक्स नहीं गिवन है और वो अगर रिपीट हो रही है तो फिर अब उस केस में क्या करना है, so this common rank is the average of the ranks which these items would have got had they differed slightly from each other, ठीक है। तो सभी को हम क्या रैंक दे देंगे, सभी को हम रैंक दे देंगे थ्री फिफ्थ। मान लो अगर थर्ड प्लेस पर दो पर्टिकुलर जो है आपकी वैल्यूज आ रही है तो एक थर्ड पे आ रहा है एक फोर्थ पे आया है, राइट, तो three plus four divided by two तो थ्री फिफ्थ, ठीक है। दोनों को हम क्या रैंक दे देंगे, दोनों को हम थ्री पॉइंट फिफ्थ या फिर थ्री पॉइंट फाइव जो है ये रैंक मिल जाएगी, ठीक है। इसमें भी करेक्शन फॉर्मूला का यूसेज होगा इस वे से, जितनी भी बार आपकी जो है रिपीटेशन हो रहा है। अब यहाँ पर याद रखना है कि अगर रैंक्स नहीं गिवन और आप करेक्शन फॉर्मूला यूज कर रहे हो तो ये चीज आती है वन डिवाइडेड बाय ट्वेल्व। हमने जो पहले देखा था उसमें वन डिवाइडेड बाय ट्वेल्व नहीं था, यहाँ पर आपका क्या आ रहा है one divided by twelve M cube minus M plus one divided by twelve M cube minus M, ठीक है। जितनी बार भी आपकी रैंक रिपीट हो रही है, मान लो जो थर्ड रैंक है वो तीन बार रिपीट हो रही है तो मैंने यहाँ पर लिखा थ्री क्यूब माइनस थ्री। मान लो जो फिफ्थ रैंक है वो दो बार रिपीट हो रही है तो मैं यहाँ पर क्या लिखूंगी फाइव क्यूब माइनस फाइव। अब यहाँ पर रैंक नहीं लिखनी है स्टूडेंट्स, क्या लिखना है, this would be two. Third वाली रैंक तो थ्री टाइम्स रिपीट हो रही थी, फिफ्थ वाली रैंक टू टाइम्स रिपीट हो रही है, तो this would be two cube minus two, ठीक है। तो इस वे में जो है आपको पूरा आपका ये जो एम वाला सिस्टम है इसे पूरा करके जो है ये जो करेक्शन फॉर्मूला है इसे यूज करना होता है जब रैंक्स नहीं गिवन होती है। ऑल राइट, आई गेस ये चीज क्लियर है जो आपका स्पीयरमैन्स रैंक correlation coefficient है। आई होप सो ये अच्छे से क्लियर है कि इसमें आपको कैसे फाइंड आउट करना होता है, ठीक है।
अब कुछ हम लोग प्रॉपर्टीज देख लेते हैं of correlation coefficient. That means जो हम लोगों ने कार्ल पियर्सन्स वाला देखा था, अगर हम लोग रैंक वाले में बात करें तो बहुत सारी चीजें जो है वो यहाँ से क्या करती है, वो यहाँ से एप्लीकेबल होती है। जैसे कि आपका जो कोरिलेशन है वो जीरो से वन के बीच में क्या करेगा, सॉरी माइनस वन और प्लस वन जो है इसके बीच में क्या करता है, इसके बीच में जो है रहता है, ठीक है, वेरी करता है। दैट मीन्स अगर परफेक्टली नेगेटिव कोरिलेशन हो गया तो माइनस वन हो जाएगा, परफेक्टली पॉजिटिव कोरिलेशन हो गया तो आपका प्लस वन हो जाएगा, और बाकी सारे वेरिएबल्स जो है, बाकी सारे वैल्यूज जो है वो कहीं मिडिल में ही लाई करते हैं, ठीक है। सो, एक बार जो प्रॉपर्टीज है वो देख लेते हैं इसकी। So correlation coefficient R has no unit, it is a pure number, it means units of measurement are not part of R, ठीक है। जो Karl Pearson's coefficient of correlation पढ़ा उसकी बात चल रही है। correlation coefficient जब भी बोलेंगे उसका मतलब यही है कि हम कार्ल पियर्सन्स कोएफिशिएंट कोरिलेशन की ही बात कर रहे हैं, ठीक है। A negative value of R indicates an inverse relation. I guess this is clear. इसमें कोई भी डाउट नहीं। अगर मैं बोल रही हूँ माइनस वन मतलब कि ये नेगेटिव कोरिलेशन है, ठीक है। A change in one variable is associated with a change in other variable in the opposite direction. Negative या इनवर्स रिलेशन का मतलब ये हो जाता है। If R is positive, the two variables move in the same direction. If R is equals to 0, the two variables are uncorrelated or they are not linearly correlated, ठीक है। अगर आपका R जीरो है तो दैट मीन्स कि आपके जो दो वेरिएबल्स है उनके बीच में कोरिलेशन नहीं है, ठीक है। If R is equals to 1 और R is equals to minus 1, the correlation is perfect, ठीक है। The relation between them is exact. अगर माइनस वन या प्लस वन है तो परफेक्ट है, एग्जैक्ट रिलेशनशिप होता है, एग्जैक्ट कोरिलेशनशिप होता है, ठीक है। So a higher, high value of R indicates strong linear relationship. Its value is said to be high where it is close to plus one or minus one, ठीक है। ऐसा नहीं कि मैं बोल रही हूँ माइनस जीरो पॉइंट नाइन है तो ये आपका लो कोरिलेशन है क्योंकि ये माइनस है, नहीं, आपको जो है साइन पर इतना ध्यान नहीं देना। यहाँ पर देखो कि नंबर क्या है, ये वन के पास में, मतलब कि हाई कोरिलेशन है, ठीक है। पॉइंट सेवन फाइव अगर मैं बात करूं तो ये इन दोनों में अगर हम लोग कंपैरिजन करेंगे तो ये वाला जो है आपका 0.9 वाला, इसमें ज्यादा कोरिलेशन है एज कंपेयर टू 0.75 वाले में, ठीक है। So a low value of R indicates a weak linear relation. Its value is said to be low when it is close to zero, ठीक है। अगर जो है R की लो वैल्यू है तो इसका मतलब कि वो जो है वो आपको वीक लीनियर रिलेशन शो कर रहा है या वो आपको वीक कोरिलेशन शो कर रहा है between two variables. The value of correlation coefficient lies between minus 1 and plus 1, that is minus 1, that is R is, uh, more than or equal to minus 1 and less than or equal to plus 1, ठीक है। The value of R is unaffected by the change of origin and change of scale. All right, क्यों ऐसा? क्योंकि जो R है वो हमारे पास में क्या है, एक तो प्योर नंबर है, दूसरी चीज ये जो चेंज इन ओरिजिन और चेंज इन स्केल है वो क्या बताता है कि अगर एक सेम नंबर जो है आप अगर मल्टीप्लाई करते हो सारे वैल्यूज में तो आपका R जो है वो क्या रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। और अगर आप सेम नंबर को डिवाइड भी करते हो पूरे आपके वेरिएबल्स में तो भी आपका जो आर है वो सेम रहेगा, ठीक है। अगर पूरे जो है वैल्यूज में डिवीजन या मल्टीप्लिकेशन होता है तो, ठीक है, that means change in origin या फिर चेंज इन स्केल होता है तो आर जो है वो अनअफेक्टेड रहेगा। All right, so I guess ये जो वेरियस प्रॉपर्टीज है कोएफिशिएंट कोरिलेशन की, ये भी आप लोगों को क्लियर हो गई है। सो विद दिस हमारा ये जो पूरा चैप्टर था इसका रिवीजन हम लोगों ने कर लिया है एंड इवन हमने जो है 30 मिनट्स का पूरा टाइम लगा भी नहीं, विद इन 24 मिनट्स जो है हम लोगों ने इस पूरे चैप्टर को कर लिया है रिवाइज। नाउ स्टूडेंट्स यहाँ पर हम लोग रिवीजन कर रहे थे इसलिए हम लोग डिटेल में कहीं पर नहीं गए हैं। इफ इन केस अगर आप लोगों को रिवीजन से ज़्यादा अभी जो है अगर स्टडी करने की जरूरत है, डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन की जरूरत हो, तो वीडियोज ऑलरेडी अवेलेबल है चैनल पर, आप लोग देख सकते हो। डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन वाले वीडियोज टॉपिक्स जो है वो अवेलेबल है, मैंने सब कुछ जो है बहुत ही डिटेल में पढ़ाया है। ये जो वेरियस वीडियोस है ये आप लोग जो हमारा यूट्यूब चैनल है Magnet Brains वहां से एक्सेस कर सकते हो। कभी कभी होता है कि यूट्यूब पर आपको प्लेलिस्ट नहीं मिलती है, आपको वीडियोस नहीं मिलते हैं, तो उसके लिए आप लोगों के पास में दो बहुत ही अच्छे ऑप्शंस है। दैट इज जो Magnet Brains की वेबसाइट है और जो Magnet Brains का ऐप है, ठीक है। Magnet Brains की वेबसाइट है www.magnetbrains.com या फिर जो Magnet Brains का ऐप है आप उसे भी एक्सेस कर सकते हो। वेबसाइट और ऐप दोनों पर आपको जो है बहुत ही सिस्टमेटिकली अरेंज्ड हर एक चीज मिल जाएगी, class wise, topic wise, subject wise, तो आपको वहां पर जो है किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक को, वीडियो को फाइंड आउट करने में प्रॉब्लम नहीं होती है। ऑल्सो स्टूडेंट्स हमारा जो यूट्यूब चैनल है Magnet Brains, आप लोग उसे सब्सक्राइब करें, इन वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें and please do like the videos. Thank you.